सु गई स्नाप ड्रेगन बेटर है या मीडिया टेक बेटर है यह लड़ाई तो चलते वे आ दिये बट अभी जो है सेम प्राइस रेंज में दो ऐसे प्रोस्टर आ चुके जिनके बीच में टक्कर होना लाजमी बन जाता है उनमें से एक है स्नाप डेगन 778 जी दूसरा अभी रिसेंटली लॉंच्ट हुआ है जो शाओमी 11i हाइपर चार्ज में आया हुआ मिडिया टेक डेमिस्टी 920 यहां पर हमारे पास एक साइड है शाओमी 11i हाइपर चार्ज दोनों में से बेटर कौन सा रहेगा पर्फॉर्मेंस के मामले में आये पता लगाते हैं कुछ यहां पर अंदुरूनी टेस्ट हम करने वाले जिनसे आपको सारा एडिया मिल जाएगा इस दोनों ही फोन यहां पर लेटेस्ट मियूए 12.5 वर्जिन पर रन कर रहे हैं इसमें जो है अभी रिसेंटली यह अपडेट आये इसको अभी हम नहीं करेंगे अल्लेड हमने सारी श्रीफ ला रहे हैं तो यहां पर नीचे लाल कलर के बटन को दबा दीजे क्योंकि ऐसे ही बहुत सारी इंट्रेस्टिंग वीडियोस फीचर में भी आने वाली है मज़ेदार वे में तो दोनों में ही काफी यहां पर जोरो सोरो की टककर चल रही है मी लोगो आ चुका है लेट सी कौन सा वाला ओके यहां पर 11 i hypercharge hypercharge की स्पीड से पहले बूट हो चुका है तो अगेन हम एक और बार करके देखेंगे इसे अगेन यहां पर MI का लोगो पहले आ है सो होपफूली MI 11 i hypercharge इसे पहले बूट कर देगा अगेन 11 i hypercharge ने पहले बूट अप किया एक सेकंड पहले बूट किया बहुत जादा लंबा टाइम नहीं है बट स्टिल यहां पर यह पहले बूट कर देता तो इस राउंड का विजयता बन जाता 11 i hypercharge और कोई भी यहां पर 9 साफी नहीं की गई है दोनों फोन 8 GB 128 GB वेरेंट वाले तो राम की कोई भी दिक्कत नहीं है नौ यहां पर अगला टेस्ट आता है benchmarking test बहुत सारे apps ऐसे हैं जिने हम benchmark करके देखेंगे देखते हैं किसमें जादा score निकल के आता है और यह score बहुत जादा matter नहीं करता है UI matter करता है और दोनों में ही same main UI आपको मिलती है so let's see score किसमें जादा मिल जाता है यह जो benchmarking app के test यह सारे यहां पर high performance mode में डाल के लिए गये थे गेम turbo boost में भी डाला था तो कोई भी 9 साफी नहीं की गई है and सबसे पहले बात करें एंडर टू स्कोर की तो आप देख सकते हैं यहां पर snapdragon का जो प्रोसर है उसमें पांच लाग की उपर का आपको score देखने को मिलता है and mediatek में 486,000 का score देखने को मिलता है GPU में जो है यह मात खाया है यहां पर 123,000 है यहां पर 157 है बाकी में जो है almost यही सब में आगे है CPU छोड़के बात करें Geekbench scores की तो यहां पर आप देख सकते हैं single core main mediatek 70 definitely यहां पर आगे है बट multi score में यहां पर snapdragon आगे है उसके बात करें wildlife stress test के बारे में तो यहां पर भी again आपको snapdragon का processor जादा बेटर देखने को मिल जाएगा जादा अच्छा score इसमें मिल जाता है यहां पर सिर्फ और सिर्फ graph यह अच्छा निए score भी आप देख सकते है maximum performance गई है दो लाग साथ हजार something average दो लाग दो हजार something and minimum गई है 187 यहीं पर बात करें इसकी तो दो लाग नाइन हजार यह बड़ी आथा गुरू वहीं पर बात करें snapdragon 778G की तो यहां पर दो लाग नौ हजार something इसका maximum score इससे जादा है बट average जो है यहां पर कम हो जाता है जैसे कि आप सब देख सकते हैं and minimum भी कम हुआ है तो यहां पर graph से जो है बीच में बहुत ज्यादा ऐसे twist and turns है जिसकी वज़े से यहां पर overall performance बोले तो यहां पर media tech demonstrate 920 का ज्यादा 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 यहां पर storage की read right test भी हमने करकी देख सकते हैं यहां पर जो है media tech demonstrate में ज्यादा score आपको देखने को मिल जाता है बहुत ज्यादा नहीं है हलका सा score ज्यादा आपको media tech में मिलता है तो read right speed तो देख ली अब यहां पर इनहीं बीच में जो है आपको एकॉट टेस्स निकल के आएगा जो होगा आप ओपनिंग टेस्ट का यह गेम ओपनिंग टेस्स बोलीजिए क्योंकि यहां पर हम बढ़ी बड़ी बड़ी एंड small medium games open करके देखने वाले दोनों में से background में रहा मतलब अब बंद ना हो सबसे पहले बात करते हैं लूडो किंग से snapdragon ने पहले खोल दिया है candy crush शागा सागा मीडे टेक ने पहले खोला यहां पर तब्वे सर्फ snapdragon ने पहले खोल दिया है temple run 2 अगें snapdragon ने पहले खोल है बट almost same ही time पर यह load हो रहा है जिसकी आप सब देख सकते हैं vector 2 almost same time पर दोनों में खुला है अब आती थोड़ी सी बड़ी गेम यहां पर shadow fight 3 almost same time पर दोनों में खुला है badland almost same time पर दोनों में खुला है अब आती हैं उससे भी बड़ी गें pubg new state snapdragon काफी तेजी से बढ़ता हुआ आगे and खोल चुका है यहां पर snapdragon ने पहले उसके बाद call of duty mobile again snapdragon ने यहां पर पहले खोला है last but not the least अब हम सभी का प्यारा hacking वाला गेम बीजी एमाइग and media tech demonstrate ने बहुत जल्दी खोल दिया वह यह एक डेट दो सेकंड पहले खोल दिया यह शौकिंग था यहां पर आपने देखा जादा तर जो एप्स हैं वो snapdragon के प्रोसेसर ने खुला है ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि वह हम लास्ट ने डेफिनेटली बताएंगे तो वीडियो को आखिर तक देखते रही है अब हमने बहुत सारे खोल दिये देखते हैं बैक्ग्राउंड में कितने आप दोनों में रनिंग है स्टार्ट करते हैं BGMI से दोनों में खुला है Call of Duty दोनों में खुला है New State दोनों में खुला है Badland दोनों में लोड हुआ दुबारा से शेड़ो फाइट 3 दोनों में खुला है Vector 2 दोनों में दुबारा से लोड हुआ Temple Run 2 दोनों में खुला हुआ है Subway Surf दोनों में खुला है Candy Crush Saga दोनों में खुला है Ludo King दोनों में खुला है So guys RAM Management और Memory वाले टेस्ट में दोनों फोन में Xiaomi का में जुए तो definitely हमें यह expected था कि same ही result देखने को मिला है एक गेम छोड़के बाकी सारे दोनों में खुले थे तो अच्छा खासा RAM Management यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है Now guys यहाँ पर आज का सबसे important test है YouTube test तो YouTube app देखते हैं किसमें पहले खुल जाता है दोनों में 7 में खुला है and subscribe का बटन भी यहाँ पर जल्दी से दबा देता है दोनों में ही तावर तोड की spirit से जो है subscribe का बटन दब जाता है So make sure करें कि आपने अगर subscribe का बटन नहीं दबाया तो नीचे दबा दीजिए वीडियो को like कीजिए घंटी दबा दीजिए ताकि सारे notification आपको मिल सके ऐसे ही interesting videos आती जाएगी यार आपके लिए बनाएंगे और किसके लिए बनाएंगे Now guys अब बात करतें यहाँ पर conclusion के बारे में कि यहाँ पर Xiaomi 11 Lite NE जिसमें Snapdragon 778G आता है वो बेटर है यह Xiaomi 11i Hyper Charge जिसमें MediaTek Demonstry 920 आता है वो बेटर है So यहाँ पर आपको देखने से एक अंदाजा मिली गया होगा कि यहाँ पर Snapdragon की जो side है वो थोड़ी सी बेटर है gaming and performance के लिए क्योंकि जो gamers हैं जो यहाँ पर developers हैं वो game को ज़ादा optimize करते हैं Snapdragon के device के लिए then MediaTek के device के लिए बट MediaTek जो है मेरे को लग रहा है 2022 में काफी अच्छा काम करने वाला है क्योंकि 2021 में इन लोगों ने return किया MediaTek Demonstry 1200 से and काफी जो है अच्छी एक reach मना लिए तो 2022 में शायद Snapdragon को यह पीछे छोड़ पाएगा बट फिलाल अभी इन दोनों processor के बीच में मैं definitely बुलूँगा 778G Snapdragon जादा बिटर है जादा consistence है performance के मामले में आपको proper gaming ही करनी है तो मैं बुलूँगा Snapdragon के साथ जाए फिलाल rather than MediaTek Demonstry 920 अगर आपको hyper charge चाहिए बिलकुल 15 minutes में full charge करना है एक normal day-to-day usage वाला एक average phone चीए जिसमें सारे टास अच्छे से handle कर पाए तो definitely आप MediaTek Demonstry 920 के साथ जा सकते हैं कोई दिक्कत नहीं आएगी so I hope so guys सारे doubt आपके clear हो गएंगे नहीं clear हो तो नीचे comment section में comment कीजिए आपके doubt clear करना हमारा परमधर्म करतव यह बन जाता है संसार में मनुष शिर्फ और सिर्फ एक ऐसा प्राणी है जिसका जहर उसके शब्द में है तो अपने जो भी शब्द बोलते बहुत ही ध्यान से सोच समझ के बोला कीजिए झाल